Hello everyone, welcome to TestQuiz. TestQuiz में आप सभी का स्वागत है। तो आज की क्लास में हम जो संख्या एवं संख्या पद्धति है, Number And Number System, हमने लास्ट की क्लास में इसके सारे जो, अ, थ्योरेटिकल व्यूज़ हैं देख लिए कि कितने टाइप ऑफ अंक हैं, ठीक है। और कुछ फॉर्मूले भी हमने देखे थे कि अगर प्राकृत संख्याओं का योगफल है तो क्या करना है, प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योगफल है तो क्या करना है, ठीक है। तो जितनी ओवरऑल हमें थ्योरी, थ्योरी नॉलेज होना चाहिए वो हम लोगों ने देख लिया, क्लियर कॉन्सेप्ट। और आज अब, अब से हम ये जो, अ, इस, अ, टॉपिक है इस चैप्टर का, हम इसमें क्या करेंगे, हम क्वेश्चंस करेंगे, क्लियर। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है 4390675 में 9 का स्थानीय मान क्या है, क्लियर। तो 9 का स्थानीय मान अगर आपको देखना है, ये सॉल्यूशन हम देखते हैं, ठीक है। तो 9 का स्थानीय मान मैंने क्या बोला, ये कौन से प्लेस पे है, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, ठीक है। या फिर हम बोले कि वंस, टेंस, हंड्रेड, ठीक है, थाउजेंड और ये टेन थाउजेंड, मतलब कि 9 का स्थानीय मान जो प्लेस वैल्यू होगा, है ना, वो क्या होगा, 9 लिखिए। और उसके बाद जो जितने डिजिट है 1 2 3 4, उतने में आप क्या लगा दीजिए, 0, ठीक है। 1 2 3 4, मतलब कि ये क्या हो गया, 9000 जो है वो क्या हो गया, आपके 9 का स्थानीय मान हो गया, प्लेस वैल्यू। क्लियर, इजी है ये क्वेश्चन। चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है ये, 4 5 6 7 8 में 6 के स्थानीय मान और अंकित मान का अंतर क्या होगा। तो हमें क्वेश्चन में बोला है, हम सेकंड वाला देख रहे हैं, ठीक है। तो 4 5 6 7 8 में, ठीक है, 6 का स्थानीय मान क्या होगा, ये होगा आपका 600, ठीक है। ये कौन से प्लेस पे, 100 प्लेस पे है, तो 1 0 0, ठीक है। और 6 का अंकित मान क्या होगा, तो ये होगा 6। मैंने जैसे आपको बताया था कि जो फेस वैल्यू होती है वो वही वैल्यू वही नंबर होता है, तो ये क्या हो गया, 6। अब हमको क्या बोल रहा है, इन दोनों का अंतर क्या होगा, इसको आप माइनस करेंगे तो क्या होगा, ठीक है। चलिए आप लोग सबको ही माइनस कीजिए इसको, ठीक है, तो ये क्या है आपका आंसर। ठीक है, 600 में से 6 माइनस करेंगे तो 594। क्लियर। चलिए अब देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? 39497 में कौन सी छोटी संख्या जोड़े कि तीन से पूर्णतः विभाजित हो जाए। तो तीन से अगर आपको किसी भी नंबर को विभाजित करना होता है तो उसका एक रूल है। ठीक है, क्या रूल है चलिए देखते हैं। Three nine four nine seven, अब ये विभाजित हो गया कि नहीं, ये डिविजिबल है कि नहीं, ये देखने के लिए आपको डिवाइड करने की ज़रूरत नहीं है। इसका एक अच्छा रूल है, आपको इसको ऐड करना है। Three plus nine plus four plus nine plus seven, सबको ऐड कर दीजिए सारे नंबर्स को। क्या है ये? Three plus four seven, seven plus seven fourteen, ठीक है, और फोर्टीन और ये नाइन और नाइन कितना हो गया? एटीन। ठीक है, एटीन प्लस फोर्टीन कितना हुआ? ये हो गया आपका थर्टी टू। क्या थर्टी टू जो है वो थ्री के टेबल में आता है? नहीं आता है। इसका मतलब ये जो नंबर है वो थ्री से डिवाइड नहीं होगा। इसीलिए क्वेश्चन में ऐसा बोल रहा है कि क्या ऐसा नंबर इसमें ऐड कर दे कि ये जो नंबर है वो थ्री से डिवाइड हो जाए। तो आप इसमें देख पा रहे हैं अगर थर्टी टू में आप प्लस वन कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा? थर्टी थ्री हो जाएगा और ये थ्री से डिवाइड हो जाएगा। आपको पता है ना इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री होता है और थ्री का टेबल आप इलेवन बार पढ़ेंगे तो भी थर्टी थ्री आएगा, है ना। तो इस तरह से इसका आंसर क्या होगा कि एक, ठीक है, यही क्या होगा इसका आंसर होगा। जो एक है वो वह संख्या है, ठीक है, जिसको इसमें जोड़ने पर, इसमें अगर हम लोग इसको थ्री नाइन फोर नाइन ये एट हो जाएगा ना, तो क्या हो जाएगा, ये तीन से पूरी तरह से विभाजित विभाजित हो जाएगा। इसमें प्लस वन कर देंगे तो फोर नाइन्टी सेवन एक बढ़ के क्या हो जाएगा, फोर नाइन्टी एट हो जाएगा। क्लियर। चलिए अब देखते हैं चौथा क्वेश्चन क्या है। चार अंकों की न्यूनतम संख्या में वह कौन सी न्यूनतम संख्या जोड़ी जाए ताकि प्राप्त संख्या जो है वो 89 से पूरी तरह से विभाजित हो जाए। ठीक है, चलिए ये देखने के लिए पहले थोड़ा रब कर लेते हैं, इसे स्टार्ट करते हैं ना। तो क्या है, चार अंकों की, ठीक है, चौथा क्वेश्चन देख रहे हैं, चार अंकों की न्यूनतम संख्या लिखना है आपको पहले, छोटी संख्या, क्या होता है चार अंकों की छोटी संख्या? क्या करना है आपको? वन लिखिए, वन टू थ्री, तीन ज़ीरो लगा दीजिए तो क्या हो गया? वन थाउज़ेंड। तो ये है चार अंकों की छोटी संख्या। इसमें कौन सी न्यूनतम संख्या जोड़ी जाए ताकि प्राप्त जो संख्या है वो 89 से पूर्णतः विभाजित हो जाए? तो अब हमको देखना पड़ेगा इसमें कि हम इसमें क्या वो कर सकते हैं, ठीक है। तो 89 को 9 से डिवाइड करेंगे हम 1000 को, ठीक है। कैसे डिवाइड होगा? 89 वन ज़ा एटी नाइन, ठीक। माइनस करेंगे तो 10 में से 9 गया 1 और 10 में से फिर ये फिर 9 हो जाएगा, ये 1 और ये हो गया 0। क्लियर? अब फिर एटी नाइन वन ज़ा एटी नाइन, क्लियर? तो ये बच गया 1 और ये बच गया 2, ठीक है, ये कट। तो ये आपका क्या बच रहा है? 21 बच गया, ठीक है। आपको पूछा जा रहा है कि कौन सी संख्या जोड़ी जाए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, अगर अगर आप क्या करते, 89 में से 21 को माइनस कर लेते तो क्या आएगा आपका? 68, ठीक है। तो 68 अगर आप इसमें जोड़ देंगे ना, अगर आप इसमें 68 जोड़ देंगे ना तो क्या होगा, तो ये जो नंबर है वो पूरी तरह से डिवाइड हो जाएगा। समझ आया आपको क्या करना है? देखो आप इसको नॉर्मली समझो कि क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि चार अंकों की छोटी संख्या बोल दिया, अब उसको आपको ऐसी संख्या चाहिए जो 89 से उसको डिवाइड कर दे, ठीक है, और उसमें पूरी तरह से डिवाइड कर दे, उसमें क्या जोड़े ये पूछ रहा है आपसे, ठीक है। तो क्या बोल रहा है आपका, क्या बच गया? 21 बच गया। अगर क्या घटाया जाए बोलता ना तो आप 21 को माइनस कर देते, किससे? 1000 से, ठीक है। चलिए वो बात की बात है। अभी आपको क्या देखना है कि 1000 में हम क्या जोड़े, 1000 में हम क्या जोड़े, तो आप क्या देख रहे हो, 68 अगर आप इसमें जोड़ दोगे ना तो ये 89 से डिवाइड हो जाएगा। अगर नहीं बिलीव हो रहा है तो 1000 में आप 1068 जोड़ दीजिए, देखिए वो पूरी तरह से डिविजिबल होगा। क्लियर? तो आपको क्या करना है ऐसे टाइप के क्वेश्चन में, जो रिमाइंडर बचेगा, जो शेषफल बचेगा, उसको इस नंबर से माइनस कर दीजिए और यही नंबर क्या होगा, आंसर होगा। इसको ही आप अगर इसमें जोड़ देंगे ना तो वो 89 से पूरी तरह से विभाजित होगा। क्लियर? ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हमारी संख्या पद्धति में चार अंक की कुल कितनी संख्या है? तो ऐसे क्वेश्चन देखने के लिए आपको बताया था मैंने कि जब भी बोलेगा कि हमारी संख्या पद्धति में एक अंक की कुल कितनी संख्या है तो नौ, ठीक है? दो अंक की कुल कितनी संख्या है तो नाइन ज़ीरो नाइन्टी। तीन अंक की कुल कितनी संख्या है तो nine double zero nine hundred. अब पूछ रहा है चार अंक की कुल कितनी संख्या है तो नाइन ट्रिपल ज़ीरो। तो यही क्या है आपका? ये है आपका आंसर। क्लियर? चलिए अब देखते हैं next question. One zero three seven तथा सिक्स से बनी बड़ी संख्या क्या है? चलिए बनाते हैं बड़ी संख्या। बहुत इजी होता है बड़ी संख्या बनाना। क्या करना है आपको? सिंपली जो सबसे बड़ा नंबर है ना, क्या है? One zero three seven six में सबसे बड़ा नंबर क्या है? सेवन। उसके बाद कौन सा है? सिक्स। उसके बाद कौन सा है? Three, then one and then zero. यही क्या होगा आपका आंसर। तो बड़ी संख्या क्या है? Seven six three one zero. अगर यही आपको बोलता ना छोटी संख्या, तो क्या करते आप? सबसे छोटी संख्या क्या है यहाँ पे? ज़ीरो। तो ज़ीरो आप नहीं लिख सकते, वो सिर्फ पाँच नंबर का बन जाएगा, ठीक है। तो आपको ज़ीरो को यूज़ करना है, लेकिन आप सबसे पहले वन लिखेंगे, फिर ज़ीरो, फिर थ्री, फिर सिक्स, फिर सेवन। अगर छोटी संख्या बोलता तो आपका आंसर ये होता। इस तरह से क्लियर है आपको। हमने आज की क्लास में कुछ क्वेश्चंस देखे, अगली क्लास में कुछ और इसी टाइप के क्वेश्चंस देखेंगे, ठीक है। मिलते हैं आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए stay home, stay safe, thank you.